है लो गाइज वेलकम माई यूटूब चैनल मोस्ट एंगर व्लोग तो आपके लिए ला चुका हूं एक नया व्लोग आठ्वा व्लोग है यह मेरा और इस आठ्वे व्लोग में आपको कुछ सर्प्राइज दूँगा और वो सर्प्राइज आप भी देखके सर्प्राइज हो तो उस शर्प्राइज की तरफ ले चलते हैं तो चलिए मिलते हैं कि तो सर्प्राइज कुछ ऐसा है जो दिखाने में बहुत ही जबरदस्त है और और सर्प्राइज आजे back बहुए幫 लेकिन ब्लोग में अभी आ रहा हूं क्योंकि ब्लोग्ग चैनल मेरा था नहीं इसलिए मैं अउश शर्प्राइज को लेकर आपके लिए आया हूं एक महिने पहले उए था तो सुब्ल्वाइज दिखाते आपको ठीक है मिलते हैं है तो सब्लाइज है कि घाईज हमने एक नई बाइक ले ली है हाँ सुन रहे हैं आप कि हमने एक नई बाइक ले ली है और मेरे घरवालों ने मेरे लिए खरी दी है वो बाइक तो उस बाइक का नाम है पलसर तो चलिए आपको बाइक को दिखाते हैं ठीक है तो जैसा कि आप देख रहा है कि बाइक मेरे पीछे खड़ी तो चलिए आपको बाइक को दिखाते हैं तो जैसा कि आप देख रहे हैं गाइस कि यह है बाइक इसका लुक बहुत ही जबरदस्त है और आगे से पीछे से बहुत ही अच्छा लगता है देखने में और 125 सीसी है यह बाइक और यह पीछे से इसका लुक है और आगे से भी इसक को ले नहीं आ पाया तो इसके लिए स्वारी और बाइक बहुत ही अच्छी है एवरेज भी इसका बहुत ही दमदार है तो चलिए आप के नज़्दीद पहुँचके कुछ दिखाते हैं तो गाइज यह एम गाड़ी पर बैड़ बहुत ही दमदार है और चलती बहुत अच्छा है और किसी से स्पीड में किसी को कि इसा बाइक पिछाड़ सकती है ऐसा कुछ भी नहीं है कि यह पिछाड़े के बात करें इस गाड़ी के एवरेज की तो इसका एवरेज पहुत ही जबरदस्त है सायद पच्चास का एवरेज देती है मुझे नहीं पता है इसके बारे में लेकिन इतना मुझे लगता है कि पचास का एवरेज देती है और बहुत ही दमदार है तो चलिए इस लगी रहा है देखने में ही और थोड़ा उतर के हम दिखा देते हैं आपको इस बाइक को और ये है इसकी इसका जो सीट है वो बहुत ही जबरदस्त है अगर मैं आपको सजेश्ट करना चाहूंगा अगर आप एक अच्छी बाइक और थोड़ा अपने बजड मिलेना चाहते है तो ये बाइक आपके लिए बहुत ही बेटर है चलने में भी बेटर है और क्या ही बताए इसके इतने गुड़ है जो बता नहीं सकते हैं ठीक है बिलते हैं तो गाइस हम बाइक के बारे में आपको और कुछ टिप्स देना चाहेंगे और आपको नजदीकियों से उसकी बार दस्तमदार है और काफी अच्छा भी है पलसर जो बाइक थी वो थोड़ी महेंगे आती थे लेकिन वाई और गाड़ियों को टकर देने के लिए कमपनियों ने अपना कुछ परिवर्तन किया और बाइक का सायद फ्राइज एकला कर दिया और देखने में एकड़म लुग भी अच्छा है और लोग सबसे जादा अगर किसी को पसंद आ रही है बाइक तो वो पलसर है ऐसा बता दें कि हमारे गाउं में ऐसा कोई घर नहीं होगा जिसके घर एक पलसर बाइक होगी नहीं बाइक बहुत ही अच्छी बाइक है इसलिए लोग इसको अपनी फास चॉइस बनाएं और देखने में लुक कितना सांदार लगता है देखे और ये जो इसके टायर है वो भी बहुत ही जवरदस्त है और खास बात है कि इसमें डिस ब्रेक है और आपको हचका लगने नहीं देगा और बहुत ही जवरदस्त दमदार और दिखाते हैं आपको स्टार्ट हो चुकी है तो चलिकते हैं और ये बाइक स्टार्ट हो चुकी है यह हमने थोड़ा सा गेर लगाया ठीक है और एकसी लेटर कैसे ले बाई देखे ये थोड़ा सा बढ़ने लगी है ठीक है तो गैस इसको थोड़ा सा आगे करके नहीं द तो गाइद जो सर्प्राइज देना था हमने उस सर्प्राइज को आपको दे दिया है तो आप बताईए कि यह पाइक कैसी हो और क्या मेरे घरवालों ने आम मैंने अच्छी चुनी आ या नहीं चुनी है तो आसा करते हैं कि आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी अग पारे साथ उन सब का हम ब्लॉग लेकर आएंगे और बहुत ही चबर्दस बाइक है सजस्ट तो यह करना चाओंगा बाइक कही लीजिएगा तो चलिए मिलते हैं नेक्ट ब्लॉग में धन्यवाद नमस्कार जैहिंद